Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैंगे Semester 3 के अंदर, उन सभी के पास एक सब्जेक्ट हैगा Principles Of Marketing, चाहे वो बीकॉम ऑनर्स के स्टूडेंट हो या बीकॉम प्रोग्राम के स्टूडेंट हो। तो आज मैं आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं इसकी यूनिट नंबर 4 है जो प्राइसिंग डिसीजन, उसकी एक One Shot Revision video जिसके अंदर मैं आपको कंप्लीट यूनिट नंबर थ्री फोर को एक One Shot Video में कवर करवा दूंगा। इसके सारे कंसेप्ट, सारी चीजें आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो चलिए बिना देर के शुरू करेंगे हम अपनी आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए अब देखते हैं इस कंप्लीट यूनिट को। इसके जो नोट्स हैंगे वो टेलीग्राम पर अपलोड हो रखे हैं, वहां से आपने अगर अभी तक एक्सेस नहीं करे हैं तो आप एक्सेस करिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन या कम्युनिटी पोस्ट वाले सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक हो पिन हो रखा है, वहां से आप लिंक पर क्लिक करेंगे, वैसे ही आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे और वहां पर आपको इसके नोट्स अपलोड मिल जाएंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं।
तो देखिए यूनिट नंबर 4 जिसका नाम है आपका प्राइसिंग डिसीजन। इसमें सबसे पहले हमें समझना है प्राइस होता क्या है। तो the term price denote money value of product, it represent the amount of money for which a product can be exchange. Price क्या होता है? जो भी मनी वैल्यू होती है प्रोडक्ट की उसे प्राइस कहा जाता है। इसे हम किससे डिनोट करते हैं? इसे हम डिनोट करते हैं वो अमाउंट जिसके बदले हम किसी भी प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं, उसे कहा जाता है उस प्रोडक्ट का price. In other word it is the amount of money which the buyer pay to seller for a product. और क्या कह सकते हैं, प्राइस वो अमाउंट होती है जो कि बायर पे करता है सेलर को कोई भी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, तो उसे हम प्राइस की टर्म दे देते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा, प्राइस कोई भी वो अमाउंट होती है जिसके बदले हम प्रोडक्ट को खरीदते हैं, या जो अमाउंट हम सेलर को देते हैं किसी प्रोडक्ट को एक्वायर करने के लिए, उसे प्राइस कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका टॉपिक सिग्निफिकेंस ऑफ प्राइस, मतलब किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस होना क्यों जरूरी है। तो नंबर 1 आता है डिटरमाइन द फर्म सक्सेस। तो price is an important determinant of success of a firm. कोई भी फर्म होती है वो उसके प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करती है, और उसके प्रोडक्ट किस चीज़ पर डिपेंड करता है कि उस प्रोडक्ट का प्राइस क्या है, उसी के अकॉर्डिंग फर्म का प्रॉफिट या लॉस डिटरमाइन किया जाता है। तो if the price is too high the business is lost. अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस हम बहुत ज़्यादा रख देंगे तो उसके कस्टमर कम हो जाएंगे, क्योंकि हमने प्राइस बहुत ज़्यादा कर रखा है, उन्हें कॉम्पिटिटर इससे सस्ते में वो प्रोडक्ट दे रहा है। वहीं if the price is too low the firm may lose again. और वहीं अगर क्या होगा, प्राइस बहुत ज़्यादा कम रख देंगे तो उससे हमारी कॉस्ट कवर नहीं होगी और फिर भी फर्म को लॉस ही होगा। तो एक ऑप्टिमम प्राइस होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। नेक्स्ट है affect the firm's competitive position and its share of market. तो since that price of a product is major determinant of market demand for the product, it affect considerably by competitive, competitive position of the firm and its share market. क्या बोला है, जो प्राइस होता है किसी भी प्रोडक्ट का वो एक इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट होता है, जिससे हमें पता लगता है कि मतलब जो चीज़ इन्फ्लुएंस करती है मार्केट की डिमांड को। अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस कम है उसके कॉम्पिटिटर के प्राइस से, तो उस प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा होगी, कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट की डिमांड कम होगी। वहीं अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा है कॉम्पिटिटर के प्राइस से, तो उस प्रोडक्ट की डिमांड कम होगी और जो कॉम्पिटिटर का प्रोडक्ट होगा उसकी डिमांड ज़्यादा हो जाएगी। तो इस तरीके से जो प्राइस होता है वो मार्केट की डिमांड को डिटरमाइन करता है, जिससे क्या होता है हमारे मार्केट का जो कंपनी है उसके शेयर प्राइस भी डिटरमाइन होता है।
नेक्स्ट है इन्फ्लुएंस the firm marketing progress. तो the overall performance of the marketing manager is greatly affected by the price of product. अब क्या है, जो मार्केटिंग प्रोग्रेस है उसे कैसे इन्फ्लुएंस करता है, तो किसी प्रोडक्ट के प्राइस पर ही डिपेंड होता है कि उस प्रोडक्ट के लिए हम कितना खर्चा कर सकते हैं, उसकी मार्केटिंग पर कितनी इसकी कॉस्ट है, क्या जो मार्केटिंग की कॉस्ट है वो उस प्रोडक्ट के जो हमने प्राइस रख रखा है उसके अंदर कवर हो रही है या नहीं हो रही है। अगर जो मार्केटिंग की कॉस्ट है वो कवर हो रही होती है तो, तो बेनिफिट होता है कंपनी को, कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अगर मार्केटिंग की कॉस्ट मतलब मार्केटिंग की जो कॉस्ट होती है वो करने से जो फर्म की कॉस्ट हैगी वो ज़्यादा हो जाती है और प्राइस प्रोडक्ट का कम रह जाता है, तो इससे फर्म को फिर लॉस होता है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट टू कंज्यूमर। तो the price of product is important to consumer in as much as it determine the purchasing power and thus affect his standard of living. Consumer के लिए भी प्राइस जरूरी है। कंज्यूमर के लिए प्राइस क्यों जरूरी है किसी प्रोडक्ट का, क्योंकि उसी से पता लगता है कि कंज्यूमर की परचेजिंग पावर क्या है, और जितनी उसकी परचेजिंग पावर होती है फिर उसके अकॉर्डिंग वो प्रोडक्ट को खरीदता है, और जिससे उसका क्या होता है एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पता लगता है कि किस स्टैंडर्ड का कोई कंज्यूमर है। फिर अगर हेल्प टू दी कंज्यूमर, तो notwithstanding the above price mechanism provide help and guidance to customer in taking buying decision aimed at ensuring optimum utilization of his limited purchasing power among various alternative uses. ऊपर तो बोला कि प्राइस से क्या होता है, परचेजिंग पावर पता लगती है और स्टैंडर्ड पता लगता है कंज्यूमर का, लेकिन वहीं प्राइस ये भी हेल्प करता है कंज्यूमर की कि वो देख सके कि उसकी किसी प्रोडक्ट के प्राइस से उसे अंदाज़ा लग जाए कि ये प्रोडक्ट कैसा है, सस्ता है या महँगा है, और वो अपने अकॉर्डिंग अपनी परचेजिंग पावर के अकॉर्डिंग देख सके कि क्या मैं इस प्रोडक्ट को खरीद सकता हूँ या नहीं खरीद सकता हूँ, क्योंकि उसे और भी कई सारे प्रोडक्ट खरीदने होते हैं मार्केट में। फिर आएगा इंपॉर्टेंट टू फर्म। अब फर्म के लिए कैसे प्राइस जरूरी है, तो the price of product of crucial important to the firm. Firm के लिए भी जरूरी है। It influence wages, interest, rent, profit, regulate production, channelize productive resources into profitable activity. इससे क्या होता है, वेजेस इन्फ्लुएंस होती हैं, इंटरेस्ट, रेंट, ये सारी चीज़ें इन्फ्लुएंस होती हैं, प्रोडक्शन रेगुलेट होता है, चैनलाइज प्रोडक्टिव रिसोर्सेज को वो प्रॉफिटेबल जगह पर इन्वॉल्व कर पाता है। तो इस तरीके से ये फर्म के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका factor affecting price of a product. अब किसी प्रोडक्ट के प्राइस को क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं, मतलब जिन जिन चीज़ों से जो प्रोडक्ट हैगा उसका प्राइस चेंज हो सकता है। नंबर वन हैगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट। तो cost of product is a basic determining factor of product price. किसी प्रोडक्ट को बनाने में कितनी कॉस्ट लगी है उसके अकॉर्डिंग उस पर हम अपना प्रॉफिट मार्जिन बनाकर उस प्रोडक्ट का प्राइस डिटरमाइन करते हैं। This implies that the price of product should be such that recover the average total cost per unit. तो हमें प्रोडक्ट का प्राइस कैसा रखना होता है, एक ऐसा प्राइस रखना होता है जिससे जो हमारी एवरेज कॉस्ट हैगी पर यूनिट वो कवर हो जाए। Another point which should be remembered is the cost should not ceiling on price. The price is ultimately determined by market demand. लेकिन जो ये कॉस्ट हैगी वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि उससे हम सीलिंग कर दें प्राइस को। प्राइस तो मार्केट की डिमांड से ही होगा, लेकिन इतना होना चाहिए प्राइस कि जो हमारी कॉस्ट लगी है एटलीस्ट वो कॉस्ट तो कवर हो ही जाए, उसके बाद जितना प्राइस हो सकता है उतने तक जा सके।
नेक्स्ट है डिजायर्ड पब्लिक इमेज। तो while setting product price the management must ensure that price are consistent with the public image the top management is trying to create for the company. Desired public image, अब कुछ कंज्यूमर मतलब जो कंज्यूमर होते हैं उनकी कुछ कंपनियों से एक्सपेक्टेशंस होती है कि ये कंपनी जो भी प्रोडक्ट बनाएगी वो सस्ता ही बनाएगी या मीडियम रेंज का बनाएगी, तो इस इमेज को भी बनाकर रखना होता है, उसी के अकॉर्डिंग किसी प्रोडक्ट का प्राइस रखना होता है कंपनी का कि जो इमेज है मार्केट के अंदर वो इमेज खराब ना हो। मतलब कोई अगर महँगी कंपनी है जिसका प्रोडक्ट प्रीमियम प्राइस पर बिकता है वो कोई भी ऐसा प्रोडक्ट ना बनाए जो कि लो प्राइस पर बेचना पड़े, और कोई अगर लो प्राइस कंपनी है तो वो कोई भी प्रीमियम प्रोडक्ट ना बनाए या किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस प्रीमियम प्राइस ना रखे। फिर है प्रोडक्ट मार्केट फैक्टर। तो the stage in product life cycle has a considerable influence on pricing decision. जो प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल होती है उस पर भी डिपेंड करता है किसी प्रोडक्ट का price. The management has a very high और very low price during marketing pioneering stage. Such freedom is however not available during the time of growth, maturity और मार्केट डिक्लाइनिंग। क्या बोला है, कोई भी फर्म क्या कर सकती है, या तो किसी प्रोडक्ट का प्राइस बहुत ज़्यादा हाई रख सकती है या बहुत ज़्यादा लो रख सकती है, वो सारा फर्म के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन ये कब होगा, जब स्टेबल होगी, कांस्टेंट ग्रोथ हो रही होगी उस टाइम पर। लेकिन अगर ग्रोथ का पीरियड है, मैच्योरिटी है या marketing decline, market decline phase में है तो कंपनी ऐसा नहीं कर सकती है। नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटेजी पर भी डिपेंड करता है प्राइस। वो कैसे, तो the distribution strategy adopted by manufacturer influence price of product because firstly each middleman in the distribution expect gross margin. जो डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटेजी कंपनी अडॉप्ट करती है अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुँचाने के लिए, उस चीज़ पर भी उसका प्राइस डिटरमाइन होता है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन किसी चैनल के थ्रू होता है और जो वो चैनल का मिडलमैन होता है उसे भी कुछ ग्रॉस मार्जिन रखना होता है डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर। तो इससे क्या होता है, जो प्राइस होता है प्रोडक्ट का वो थोड़ा सा इन्फ्लेट हो जाता है। नेक्स्ट है प्रमोशनल स्ट्रेटेजी। तो if the promotional strategy of a marketer require middleman to undertake a large part of advertising, sales promotion, they will expect greater than normal gross margin and vice versa. क्या बोला है, अगर कोई कंपनी ऐसी प्रमोशनल स्ट्रेटेजी अपना रही है जिसके अंदर कोई मिडलमैन इन्वॉल्व है, तो कंपनी को जो प्राइस रखना होगा प्रोडक्ट का वो ऐसा रखना होगा कि वो जो मिडलमैन है उसका भी कमीशन उसमें कवर कर सके। तो प्रमोशनल स्ट्रेटेजी से भी एक तरीके से प्राइस डिटरमाइन हो जाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है कंपिटिटर्स प्राइस। तो pricing decision of a marketer are also influenced by competitor price. जो प्राइसिंग डिसीजन है किसी मार्केटर का वो और किस चीज़ से इन्फ्लुएंस होता है, कॉम्पिटिटर के प्राइस से भी इन्फ्लुएंस होता है। Ordinarily a marketer seeks to avoid price competition. कोई भी जो मार्केटर होता है वो क्या चाहता है कि वो प्राइस कंपटीशन को अवॉइड कर सके, मतलब किसी भी प्राइस कंपटीशन में ना पड़े, एक ऐसा प्राइस रखे जिससे कोई भी कंपटीशन क्रिएट ना हो मार्केट में। Rather than he uses non-pricing competition, product distribution and promotion, keeping his price essentially the same as competitor price. तो वो क्या इंश्योर करता है कि वो अपना प्राइस ऐसा रखे जो उसके कॉम्पिटिटर का प्राइस हो। तो इसकी वजह से वो क्या नहीं कर सकता, ना तो प्राइस को ज़्यादा कर सकता है ना ही प्राइस को कम कर सकता है। तो इस तरीके से जो कॉम्पिटिटर का प्राइस है वो भी डिटरमाइन करता है किसी प्रोडक्ट के प्राइस को।
नेक्स्ट आता है हमारा इकोनॉमिक क्लाइमेट। तो the ups and downs in business influence significantly the pricing decision of a firm and while setting the pricing management must forecast and take account of impending economic changes. तो जो भी हमारे बिजनेस में चेंजेस होते हैं, इकोनॉमी में चेंजेस होने की वजह से, उस चीज़ पर भी किसी प्रोडक्ट का प्राइस डिटरमाइन होता है। मतलब अगर अच्छे चेंजेस हो रहे हैं तो हम प्राइस को इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन अगर चेंजेस ख़राब हो रहे हैं तो हमें प्राइस को लो रखना होगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा इस टाइम पर हमारे पास कस्टमर अट्रैक्ट हो पाए। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव। मतलब किसी भी प्रोडक्ट के प्राइसिंग का क्या ऑब्जेक्टिव होता है, किस लिए हम किसी प्रोडक्ट का प्राइस रखते हैं। तो number one, target return. The pricing objective of many firm is to achieve a certain target return on investment. तो किसी भी प्रोडक्ट का जो प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है कि वो जो पैसा लगा रही है उस पर उसे एक अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल सके, सर्टेन रिटर्न ऑन सेल्स और some targeted amount of profit. उसके अलावा कुछ रिटर्न ऑफ सेल्स भी मिले और कुछ प्रॉफिट भी उसे मिले। ये फर्स्ट ऑब्जेक्टिव हो गया। सेकंड आता है टारगेट मार्केट शेयर। तो another major pricing objective of a firm is to maintain और increase the share of market held by firm. इसके अलावा सेकंड ऑब्जेक्टिव में क्या आता है कि वो चाहती है फर्म की जो मार्केट का शेयर है, मतलब जो कंपनी का शेयर है मार्केट के अंदर, वो बढ़ जाए या मतलब या तो जितना है उतना ही रहे या बढ़े, कम शेयर ना हो। ये भी एक ऑब्जेक्टिव होता है फर्म का प्राइसिंग डिटरमाइन करते समय। तो increase in market share is the best method of evaluation as far efficiency of pricing is concerned. अगर मार्केट का वो फर्म का शेयर बढ़ रहा है मार्केट के अंदर तो ये बचा, बताता है हमें कि प्राइसिंग है वो अच्छे से की गई है, जो ऑब्जेक्टिव है वो फुलफिल हो रहा है। नेक्स्ट है मीटिंग और प्रिवेंटिंग कंपटीशन। तो pricing objective adopted to achieve this objective is referred as extinction pricing. इसमें क्या होता है, it is viewed as long term strategy and is used as a way of eliminating competition. Meeting और प्रिवेंटिंग कंपटीशन भी हमारा थर्ड ऑब्जेक्टिव होता है। इसके अंदर हम क्या करते हैं, प्राइस ऐसा रखते हैं जिससे क्या हो, या तो जो मार्केट में कंपटीशन चल रहा है उसको हम मीट आउट कर सकें, मतलब उसके साथ कॉप अप कर सकें, और अगर हम कॉप अप नहीं कर पा रहे हैं तो क्या होता है हमारा ऑब्जेक्टिव कि हम उसको एलिमिनेट कर सकें, मतलब उस कंपटीशन को बाहर कर सकें मार्केट से, या तो बहुत ज़्यादा प्राइस रख दें या बहुत ज़्यादा कम प्राइस रख दें। तो ये चीज़ भी हमें ध्यान में रखनी होती है। नेक्स्ट है हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। तो profit maximization is an economically justifiable goal of pricing because if profit become unduly high due to short supply of a given product, new capital will be attracted into the industry, thus balancing demand and supply. क्या बोला गया है, फोर्थ ऑब्जेक्टिव आता है प्राइसिंग का, वो क्या है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। क्योंकि हमें क्या चाहिए होता है कि हमारा गोल ये होता है कि हम प्राइसिंग ऐसी रखें कि कुछ प्रॉफिट मार्जिन उस पर हमारा भी बच सके, या जो हमने पिछली बार इस प्रोडक्ट से जिस प्राइसिंग में कमाया था उससे और ज़्यादा हम थोड़ा सा प्रॉफिट मैक्सिमाइज कर सकें। तो इसलिए हमें प्राइसिंग किस चीज़ को और ध्यान में रखते हुए करनी चाहिए कि हमारा प्रॉफिट अच्छे से कवर हो सके उसमें।
फिर आएगा प्राइस स्टेबलाइजेशन, फिफ्थ ऑब्जेक्टिव आता है प्राइसिंग का। तो some firm seeks to stabilize their price over long period hoping to smooth out possibly even to eliminate cyclic price fluctuation. कुछ फर्म क्या देखती हैं कि वो प्राइस को स्टेबल कर सकें एक लंबे समय के लिए, जिससे क्या हो जो प्राइस में फ्लक्चुएशन होती है उसे वो स्टेबल कर सके या एलिमिनेट कर सकें। Where price stabilization is a pricing objective, the firm tries to keep price from falling too far during depression and rising too high during recession period of good business. तो इस टाइम पर क्या होता है, जो फर्म प्राइसिंग स्टेबलाइजेशन अपनाती हैं वो क्या करती हैं, डिप्रेशन मतलब रिसेशन के टाइम पर ना तो प्राइस को ज़्यादा गिरने देती हैं और ना ही जो बूम का पीरियड होता है उस टाइम पर प्राइस को ज़्यादा हाई करती हैं। तो ये हमारा फिफ्थ ऑब्जेक्टिव हो जाता है। इसी के साथ आपके प्राइसिंग के पांचों ऑब्जेक्टिव खत्म हो जाते हैं। टॉपिक है आपका प्राइसिंग स्ट्रेटेजीज कौन कौन सी हैं। तो कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्राइसिंग स्ट्रेटेजी होती हैं कि किस तरीके से हम किसी प्रोडक्ट का प्राइस रख सकते हैं। तो नंबर वन आता है स्किम the cream price. तो as its name suggest, this strategy employed during the introductory stage of product simply to skim the cream of demand by setting higher price. क्या बोला गया है, जैसा इसका नाम सजेस्ट करता है, इस स्ट्रेटेजी में हम क्या करते हैं, प्रोडक्ट की इंट्रोडक्टरी स्टेज पर हम उसका प्राइस थोड़ा सा हाई रखते हैं। Its aim is not to maximise profit but to recover product development cost quickly. इसका एम प्रॉफिट, अ, कमाना नहीं होता है, इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि जो हमने प्रोडक्ट डेवलपमेंट में कॉस्ट लगाई है उसे हम जल्दी से जल्दी रिकवर कर सकें। नेक्स्ट है कि पेनिट्रेशन प्राइसिंग। तो penetration pricing is the opposite of skim the cream price. In this strategy a low introductory price is set to speed up the product widespread market acceptance. ये पेनिट्रेशन प्राइसिंग में हम क्या करते हैं, ये अपोजिट हैगा स्किम the cream price का। इसके अंदर हम जो प्रोडक्ट का प्राइस हैगा वो बहुत ज़्यादा लो रखते हैं, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर पाएँ। Thus, the objective of this strategy is to capture a certain market share before competitor enter into the market. इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि हम जो मार्केट है उसके अंदर एक अच्छा शेयर कैप्चर कर लें कि इससे पहले कोई और हमारा कॉम्पिटिटर आ जाए। थर्ड हैगा प्रीमियम प्राइसिंग स्ट्रेटेजी। तो इसमें क्या करते हैं, the price of goods and service in premium price strategy are little bit higher than average cost. Average cost से थोड़ा सा ज़्यादा हम प्राइस रखते हैं, प्रीमियम प्राइस जिसे हम कहते हैं। These are focused mostly on consumer in the premium market. इनका जो फोकस होता है वो किस चीज़ पर होता है, ऐसी मार्केट पर होता है जहाँ पर प्रीमियम कंज्यूमर मिलते हों। Some individual could believe that if a product price is high then only its quality will remain acceptable. जो कस-, वो प्रीमियम मार्केट को क्यों टारगेट करते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो कंज्यूमर होते हैं वो ये बिलीव करते हैं कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस है वो हाई है तो उसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। फोर्थ टाइप की स्ट्रेटेजी आती है इकोनॉमी प्राइसिंग। तो one of the best pricing strategy that make into account the broad category of buyer in economy pricing. These are very cost effective and sensible in terms of what they can offer. Economy pricing क्या होती है, एक ऐसी प्राइसिंग जो कि सभी के लिए अफोर्डेबल हो, जिसमें हमारी कॉस्ट भी कवर हो जाए और किसी के लिए ज़्यादा महंगा भी प्रोडक्ट ना बने, मतलब जिसमें जो प्रॉफिट मार्जिन होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है, उसे कहा जाता है इकोनॉमी प्राइसिंग। नेक्स्ट आता है psychological pricing is one of the three main pricing strategy. Psychological pricing क्या होती है, this pricing strategy is very popular to induce middle class. ये जो साइकोलॉजिकल प्राइसिंग होती है इसमें हम क्या करते हैं, जो मिडिल क्लास वाले लोग होते हैं, मतलब ना तो वो ज़्यादा अमीर होते हैं ना ही ज़्यादा गरीब होते हैं, उनके लिए होती है।
इसमें हम क्या करते हैं, जो प्राइस होता है वो उसे कुछ इस तरीके से रखते हैं कि वो जो उनकी मेंटेलिटी है उसको इन्फ्लुएंस कर सके। जैसे कि कई बार आपने देखा होगा किसी प्रोडक्ट का प्राइस, अगर कोई हंड्रेड रुपीज़ का प्रोडक्ट है तो उस प्रोडक्ट का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ ना रखकर नाइन्टी नाइन रुपीज़ रख दिया जाता है, one ninety nine, three ninety nine, three forty nine ऐसे करके प्राइस रखा जाता है। मतलब एक दो रुपये कम कर दिए जाते हैं, उसी से बंदे का परसेप्शन, किसी भी पर्सन का परसेप्शन चेंज हो जाता है उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, तो उसे कहा जाता है आपका साइकोलॉजिकल प्राइसिंग। नेक्स्ट है कि आपकी six strategy product line pricing. It is one of the strategy for differential pricing. ये एक डिफरेंशियल प्राइसिंग की स्ट्रेटेजी है। The size of product में affect the price in this case. इसके अंदर क्या होता है, जिस साइज का प्रोडक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग उसका प्राइस रखा जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन डिसीजन, तो सबसे पहला टॉपिक आता है हमारे पास चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या क्या होते हैं, मतलब किन भी इन तरीकों से हम अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक अवेलेबल करवा सकते हैं। तो channel of distribution also called marketing channel और ट्रेड चैनल। जो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं उन्हें मार्केटिंग चैनल और ट्रेड चैनल भी कहते हैं। Are used to provide consumer with convenient means of obtaining the product and service they require. जिनका यूज़ हम किस लिए करते हैं, अपने कंज्यूमर को कन्वीनियंट सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, जिससे हम इजीली अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक अवेलेबल करवा सकें, तो उसके लिए हम चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का यूज़ करते हैं। Channel of distribution refers to various marketing institution and the interrelationship engaged in effecting the physical and title flow of goods and service from producer to consumer और इंडस्ट्रियल यूजर। सेकंड डेफिनेशन बताइए ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की क्या होती है। ये मार्केटिंग इंस्टीट्यूशन होते हैं जिन्हें हम एक तरीके से कहते हैं मिडल मैन होते हैं, जो कि क्या करते हैं, जो हमारा प्रोडक्ट है या जो हमारी सर्विस है उसे प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक पहुंचाने का काम करते हैं, उन्हें कहा जाता है चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है। Thus the route and path through which goods move, move from one place to place of production to place of consumption is called channel of distribution. ये अलग डेफिनेशन दी है। इसमें क्या बोला है, वो रास्ता जिससे क्या हो, जो प्रोडक्शन पर जो गुड्स है वो कहाँ तक पहुँच जाएं, जहाँ पर उनका कंजम्पशन होना है उस जगह तक पहुँच जाएं, उनको कहा जाता है चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है। अब हमारे पास कई तरीके के चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, तो हमारा वही टॉपिक है next, types of channel of distribution, मतलब किन किन तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स होते हैं। नंबर वन आता है डायरेक्ट चैनल, जिसे हम कहते हैं जीरो लेवल चैनल। तो producer sell their goods and service directly to consumer through this channel. ये वो चैनल है जिसके थ्रू क्या होता है, जो प्रोड्यूसर होता है वो अपना डायरेक्टली गुड्स किसे सेल कर देता है कंज्यूमर को, इसमें कोई भी मिडल मैन वगैरह बीच में नहीं होता है। There is no intermediary between the producer and consumer. Consumer और प्रोड्यूसर के बीच में कोई भी मिडल मैन नहीं होता है। प्रोड्यूसर may sell to customer directly through door to door salesman and their own retail establishment. इसमें कैसे बेचता है कस्टमर, जो प्रोड्यूसर होता है वो कैसे सेल करता है, या तो door to door sale service provide करवा के या अपने खुद के रिटेल स्टोर खोलकर अपने प्रोडक्ट को बेचता है, तो इसे कहा जाता है आपका डायरेक्ट चैनल।
सेकंड आता है आपका इनडायरेक्ट चैनल। तो if a manufacturer manufacture things on a huge scale he may not able to sell them directly to customer. अगर कोई ऐसा मैन्युफैक्चरर है जो बहुत ही लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन करता है तो वो अपने प्रोडक्ट को डायरेक्टली कस्टमर को सेल नहीं कर सकता है। तो as a as a result he sell thing via middleman. तो इस ऐसे टाइम पर वो क्या करता है, कई सारे मिडलमैन के थ्रू अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक सेल करता है। These intermediary could be wholesaler और रिटेलर। जो ये मिडलमैन होते हैं ये होलसेलर भी हो सकते हैं और रिटेलर भी हो सकते हैं, मतलब बड़े लोग भी हो सकते हैं और छोटे-छोटे लोग भी हो सकते हैं। A wholesaler is someone who buy item in big number from producer. Wholesaler कौन होता है? कोई ऐसा पर्सन जो कि लार्ज अमाउंट में मैन्युफैक्चरर से गुड खरीद ले और फिर उन्हें कंज्यूमर को सेल करे। वहीं रिटेलर कौन होता है? Who buy goods from wholesaler. वो पर्सन जो कि होलसेलर से गुड्स बाय करता है और फिर कंज्यूमर को सेल करता है उसे कहा जाता है रिटेलर। ठीक है, अब इनडायरेक्ट चैनल में हमारे पास कई तरीके के चैनल आते हैं। पहला आता है सिंगल लेवल चैनल। तो an intermediary is use to this procedure instead of selling via agent और distributor, a manufacturer sell directly to retailer. This method is utilised for high end watches and other similar item. इसमें क्या बोला है, सिंगल लेवल चैनल में क्या होता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है वो होलसेलर को अपने गुड्स को सेल ना करके डायरेक्टली रिटेलर को सेल करता है और रिटेलर क्या करता है फिर उन्हें कंज्यूमर को सेल कर देता है। इसमें होलसेलर की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है, इसलिए इसे सिंगल लेवल चैनल भी बोला जाता है। नेक्स्ट है हमारा टू लेवल चैनल। तो in this method a manufacturer sell the material to wholesaler, the wholesaler to retailer and the retailer to consumer. इस मेथड में क्या होता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है वो होलसेलर को अपने गुड्स बेचता है, जो होलसेलर होता है वो रिटेलर को और रिटेलर होता है वो कंज्यूमर को। ठीक है, here the wholesaler after the purchasing the material in large quantity from manufacturer sell it in small quantity to retailer. इसमें क्या करता है, होलसेलर लार्ज अमाउंट में खरीद क्वांटिटी में खरीद लेता है मैन्युफैक्चरर से और फिर उसे सेल कर देता है रिटेलर को छोटी-छोटी क्वांटिटी में। तो ये हो गया आपका टू लेवल चैनल्स। नेक्स्ट हैगा जो एक और टाइप हैगा वो हैगा थ्री लेवल चैनल। तो this add on one more level to two level channel in the form of agent. इसमें क्या होता है, जो टू लेवल चैनल होता है उसी के अंदर एक एजेंट की और इन्वॉल्वमेंट हो जाती है। An agent help to bridge the gap between manufacturer and distributor. Agent क्या करता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है वो डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूटर के साथ डील नहीं करता है, मतलब होलसेलर के साथ डील नहीं करता है। बीच में एक एजेंट पर्सन आ जाता है जो मैन्युफैक्चरर और जो होलसेलर होता है उसके बीच में एक लिंक का काम करता है। तो ये हो जाता है हमारा three level channel. The material is then sold by agent to wholesaler who in turn sell it to retailer and who in turn sell it to consumer. फिर क्या होता है इसमें मैन्युफैक्चरर एजेंट के थ्रू होलसेलर को सेल करता है, होलसेलर रिटेलर को, रिटेलर कंज्यूमर को। तो ये तीन लेवल हो जाते हैं, इसलिए इसे थ्री लेवल चैनल भी बोला जाता है। अब आएगा इंपॉर्टेंस ऑफ चैनल डिस्ट्रीब्यूशन। ये हमें चैनल डिस्ट्रीब्यूशन की ज़रूरत पड़ती ही क्यों है?
तो नंबर वन है it creates utility. तो the channel of distribution create three type of utility, namely time, place and possession. जो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं वो हमें थ्री टाइप की यूटिलिटी देते हैं, मतलब थ्री तरीके की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, टाइम से रिलेटेड, प्लेस से रिलेटेड एंड पोजीशन से related. Time utility is created when channel of distribution make product और service available for sale when the consumer want to purchase them. Time utility कैसे बनती है कि जो ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं इन्हीं की मदद से जब हमारे जो कंज्यूमर है उसे प्रोडक्ट की ज़रूरत होती है वो उसे तब अवेलेबल हो पाता है, तो ये टाइम यूटिलिटी क्रिएट करता है। फिर आएगा place utility is created by making goods and service available in convenient location and possession utility is created when channel of distribution facilitate passing the title of goods from producer और middleman to purchaser. Place utility तब क्रिएट होती है कि जिस प्लेस पर कंज्यूमर को गुड्स चाहिए वहां पर उसे अवेलेबल हो पाता है, तो प्लेस यूटिलिटी क्रिएट होती है। वहीं पोजीशन यूटिलिटी तब क्रिएट होती है जब टाइटल होता है वो गुड्स में प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक पास हो जाता है, तो उससे प्लेस यूटिलिटी क्रिएट हो जाती है। तो ये इस तरीके से तीन तरीके की यूटिलिटी क्रिएट करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट है it entail cost. तो the cost involved in use of distribution channel enter the price of product that the ultimate consumer has to pay. इससे हमें ये it entail cost मतलब इससे भी कॉस्ट डिटरमाइन होती है, क्योंकि जो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की जो भी कॉस्ट होती है वो गुड्स के प्राइस में ही इंक्लूड करी जाती है, तो इससे जो कॉस्ट होती है वो भी इन्फ्लुएंस होती है। फिर it affect other marketing decision, इससे जो बाकी के मार्केटिंग डिसीजन होते हैं वो भी अफेक्ट होते हैं। कैसे? Distribution of channel is an important element of marketing mix. जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होता है वो मार्केटिंग मिक्स का एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। And the channel selected affect the marketing decision, और जो भी हम चैनल सिलेक्ट करते हैं उससे हमारे मार्केटिंग डिसीजन अफेक्ट होते हैं। मार्केटिंग डिसीजन में क्या क्या अफेक्ट होता है? प्राइस अफेक्ट होता है, प्रमोशन स्ट्रेटेजी अफेक्ट होती है और फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का भी चैनल अफेक्ट होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस है it determine the availability of product. तो the usefulness of a product to consumer lies in the fact that it is available to them at the right time and right place. ये क्या करता है, जो प्रोडक्ट है उसे टाइमली अवेलेबल करवा पाता है। तो किसी भी प्रोडक्ट की यूजफुलनेस कंज्यूमर के लिए तभी होती है वो जब वो उसे जैसे अवेलेबल चाहिए वैसे अवेलेबल मिले और जब अवेलेबल चाहिए तब उसे मिल सके, तो वो प्रोडक्ट कंज्यूमर के लिए यूजफुल होता है। तो इस तरीके से ये अवेलेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट भी का भी ध्यान रखता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस है it perform marketing function. तो the real importance of channel distribution lies in the fact that distribution channel perform several function in overall marketing system. जो रियल इंपॉर्टेंस है कि इस चैनल मतलब जो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं उसकी वो क्या होती है कि ये वो फंक चैनल हैगा जो कि क्या परफॉर्म करता है, ओवरऑल मार्केटिंग सिस्टम को मेंटेन करके रखता है। मतलब अगर चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा नहीं होगा तो हमारा कोई और भी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करती है अच्छे से। First it facilitate exchange process. इससे क्या होता है, एक्सचेंज प्रोसेस होता है, मतलब गुड्स एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक ट्रांसफर होते हैं। Secondly it enable the producer to adjust discrepancy in assortment via process sorting. और सेकेंडली ये क्या प्रोवाइड करता है, शॉर्टिंग का मौका देता है कंज्यूमर को, मतलब वो गुड्स को चूज करने का मौका देता है कि जो मैं गुड्स आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ उनमें से आपको जो अच्छा लगे वो आप रख सकते हैं, बाकी को रिजेक्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट है it entails firm's commitment. तो the channel decision entail long term commitment of the firm. The relation between manufacturer and middleman depend largely upon choice of appropriate channel of distribution. तो ये फर्म की कमिटमेंट को भी इंटेल करता है, मतलब जो मिडलमैन होता है और जो फर्म होती है उसके बीच में कैसी रिलेशनशिप होगी, ये किस चीज़ पर डिपेंड करती है कि फर्म ने किस तरीके का चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चूज करा है। मतलब उसमें एजेंट है या सिर्फ होलसेलर है या सिर्फ रिटेलर है या तीनों है, ये चीज़ इस चीज़ पर भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट है it facilitate control. The choice of suitable channel ensure continuous and effective distribution thereby reducing fluctuation in production. तो the choice of a suitable channel, जो चैनल है वो कितना अच्छा है, ये किस चीज़ से इंश्योर होता है कि कॉन्टिन्यूस एंड इफेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन है या नहीं है। और इससे क्या होती है, जो प्रोडक्शन में फ्लक्चुएशन होती है वो भी कम हो जाती है, क्योंकि राइट टाइम पर हमें रॉ मटेरियल भी मिल जाता है और जब हमें प्रोडक्ट को अपने फर्म से बाहर भेजना होता है और राइट टाइम पर हम उसे आउट ऑफ फॉर सेल भी भेज सकते हैं। तो ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का ही काम होता है, उसकी इंपॉर्टेंस में इंक्लूड किया जाता है। अब नेक्स्ट हैगा factor affecting the choice of channel of distribution. ऐसे क्या-क्या फैक्टर हैंगे जिसके ऊपर हमारा डिसीजन डिपेंड करता है कि हमें किस तरीके का चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेप्ट करना है। तो नंबर वन आता है हमारा मार्केट कंसीडरेशन। तो an important factor influencing the choice of channel is the nature of market. जो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि हमें किस तरीके का चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेप्ट करना है, वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ मार्केट, मतलब मार्केट का नेचर कैसा है, कि किस तरीके के उसमें टाइप्स ऑफ कंज्यूमर्स हैं, मतलब किस तरीके के कंज्यूमर्स हैं। साइज ऑफ डिमांड, उस मार्केट में डिमांड कैसी है। Geographical location of market, market की ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है, मतलब किस जगह पर हैगी हमारी मार्केट। उसके बाद ऑर्डर साइज, कितना ऑर्डर साइज आता है। उसके बाद customer buying habit and preference, customer की बाइंग हैबिट क्या है, मतलब रूटीनली बेसिस पर कर रहा है या रिकरिंग बेसिस पर हो रही है, उसमें जो परचेज हो रही है या कभी-कभी होती है, ये सारी चीज़ें, या फिर उसकी प्रेफरेंस क्या है, वो किस प्रोडक्ट को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा है। तो इन चीज़ पर डिपेंड करता है हमारा चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। नेक्स्ट है प्रोडक्ट कंसीडरेशन। तो प्रोडक्ट कंसीडरेशन में हम क्या देखते हैं कि प्रोडक्ट कैसा है, उसके अकॉर्डिंग हम चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेप्ट करते हैं कि पेरिशेबल प्रोडक्ट तो नहीं है, मतलब अगर कोई ख़राब होने वाला प्रोडक्ट है तो उसका चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा रहेगा जिससे जल्दी प्रोडक्ट कंज्यूमर तक पहुंच जाए। फिर प्रोडक्ट का साइज क्या है उसके अकॉर्डिंग देखते हैं हम कि हमें क्या चैनल लेना है डिस्ट्रीब्यूशन का। उसके बाद यूनिट्स वैल्यू किस तरीके से हम उसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मतलब एक एक यूनिट ट्रांसफ़र हैगी प्रोडक्ट की या वो बंडल्ड हैगी, क्या चीज़ है। फिर टेक्निकल नेचर, मतलब जो प्रोडक्ट का नेचर हैगा वो कैसा है, इन सारी चीज़ों पर भी डिपेंड करता है चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। नेक्स्ट हैगा कंपनी कंसिडरेशन। तो कंपनी के नेचर पर भी डिपेंड करता है कि वो क्या चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेप्ट करेगी, मतलब एज क्या है कंपनी की, मतलब अगर पुरानी कंपनी है तो वो किस तरीके का चैनल एक्सेप्ट करेगी और नई कंपनी है वो न्यू तरीके का चैनल एक्सेप्ट करती है। तो ये इस चीज़ पर डिपेंड करता है चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। उसके बाद साइज ऑफ कंपनी, कंपनी का साइज क्या है उसके ऊपर डिपेंड है, रिसोर्सेज क्या कंपनी यूज़ करती है उसके ऊपर है। फिर desire of for control of channel, और कंपनी की क्या डिज़ायर है कि वो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर कितना कंट्रोल रखना चाहती है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को एक्सेप्ट करेगी। नेक्स्ट है हमारा मिडलमैन कंसिडरेशन। तो मिडलमैन कंसिडरेशन में since middleman constitute a channel of distribution their nature role exert considerable influence on channel selection. Middleman पर भी डिपेंड करता है कि जिस तरीके का हमारा मिडलमैन होता है उसके अकॉर्डिंग हम चूज करते हैं चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कि हमें कितने मिडलमैन चाहिए, उस पर भी डिपेंड करता है कि अगर सिर्फ हमें रिटेलर चाहिए तो सिंगल लेवल चैनल करेंगे, रिटेलर और होलसेलर चाहिए तो डबल सेकंड मतलब टू लेवल चैनल करेंगे, और रिटेलर होलसेलर एजेंट चाहिए तो थ्री लेवल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन को एक्सेप्ट हम करेंगे। तो ये हमारी कंसिडरेशन है किस किस चीज़ पर हमारा जो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का डिसीजन है वो डिपेंड करता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा होलसेलर्स। तो होलसेलर्स क्या होते हैं? Wholesalers are the merchants who buy product from producer और wholesaler and release them to retailer, organisational buyer और टू अदर होलसेलर्स। होलसेलर्स वो पर्सन होते हैं जो मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट गुड्स को खरीदते हैं, उन्हें फिर रिटेलर को या दूसरे होलसेलर्स को सेल कर देते हैं, उसे कहा जाता है हमारा wholesaler. Wholesaler provide an important link between producer and retailer. Wholesaler क्या काम करता है? प्रोड्यूसर के बीच में और रिटेलर के बीच में एक लिंक का काम करता है, तो ये पर्सन कहलाता है होलसेलर। अब होलसेलर भी कई तरीके के होते हैं। देखिए पहला आएगा प्योर होलसेलर। तो अब pure wholesaler also called a proper wholesaler और डिस्ट्रीब्यूटर। जो एक प्योर होलसेलर होता है उसे हम प्रॉपर होलसेलर और डिस्ट्रीब्यूटर भी कहते हैं। Is engaged in only buying and selling of goods in large lot. जो कि किस चीज़ में इंगेज होता है? सिर्फ गुड्स को लार्ज लॉट में खरीदने के लिए, कि वो जो खरीदेगा मैन्युफैक्चरर से सिर्फ एक बड़ी बड़ी क्वांटिटी में ही गुड्स को खरीदेगा, छोटी क्वांटिटी में नहीं खरीदेगा। And does not engage himself in such activity as manufacturing और रिटेलिंग एज अदर होलसेलर do. और अपने को आपको किन एक्टिविटीज़ में नहीं इन्वॉल्व करेगा, ना तो वो मैन्युफैक्चरिंग करेगा ना रिटेलिंग करेगा, सिर्फ होलसेलिंग का बिजनेस करेगा, उसे कहा जाता है प्योर होलसेलर। वहीं सेकंड आता है रिटेल होलसेलर। तो such wholesaler combine retailing with their wholesaling function. ये वो होलसेलर होते हैं जो होलसेलिंग के फंक्शन के साथ साथ रिटेलिंग का भी फंक्शन करते हैं, मतलब बड़ी बड़ी अमाउंट में गुड्स खरीदने और बेचने के अलावा छोटी छोटी अमाउंट में भी सेल और परचेज करते हैं। Thus they purchase goods in large lot from manufacturer and sell them to retailer as well as consumer. ये क्या करते हैं, लार्ज अमाउंट में मैन्युफैक्चरर से गुड्स खरीद लेते हैं, फिर उन्हें रिटेलर को भी सेल करते हैं और डायरेक्टली कंज्यूमर को भी सेल कर देते हैं, तो उन्हें कहा जाता है रिटेलर होलसेलर। नेक्स्ट है मैन्युफैक्चरर होलसेलर। तो a manufacturer wholesaler engage himself in manufacturing of goods besides and undertaking wholesaling function. Manufacturer wholesaler वो पर्सन होता है जो कि मैन्युफैक्चरिंग भी करता है और फिर उन गुड्स की होलसेलिंग भी करता है, होलसेलिंग का फंक्शन भी परफॉर्म करता है, तो उसे कहा जाता है manufacturer wholesaler. He may also deal in goods of goods manufacturer with the purpose of meeting the retailer demand. ये क्या करता है, गुड्स को मैन्युफैक्चर भी करता है रिटेलर्स की डिमांड को मीट आउट करने के लिए, इंक्रीजिंग इट्स टर्नओवर, उसके टर्नओवर को बढ़ाता है और रिड्यूस कर देता है उसके ओवरऑल ओवरहेड एक्सपेंसेस को, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फंक्शंस क्या क्या होते हैं एक होलसेलर के, होलसेलर क्या क्या काम करता है। तो नंबर वन आता है बाइंग। तो the wholesaler anticipate customer demand, gather information regarding alternative source of supply and purchase and assemble goods from these sources. Wholesaler क्या करता है, एनालाइज करता है कि कस्टमर की क्या डिमांड है, उसके अकॉर्डिंग एनालाइज करता है मार्केट को, कहाँ से उसे ये गुड्स मिल सकते हैं और सबसे बेस्ट सोर्स से उन गुड्स को एक्वायर करता है और कस्टमर को अवेलेबल करवाता है। नेक्स्ट है सेलिंग। तो the wholesaler sell goods in large lot to retailer and industrial user. Wholesaler क्या करता है, गुड्स को लार्ज लॉट में किस किस को सेल करता है, एक तो रिटेलर को सेल करता है और एक जो इंडस्ट्रियल यूजर होते हैं, मतलब जो इंडस्ट्रीज उन गुड्स को चाहती हैं उन्हें सेल करता है। फिर अगर स्टोरिंग, तो wholesaler provide warehousing service at lower cost than most individual producer और रिटेलर कुड प्रोवाइड। जो होलसेलर होता है वो साथ में वेयर हाउसिंग की भी सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाता है एट लोअर कॉस्ट पर, ठीक है। उसके अलावा ट्रांसपोर्टिंग, तो the wholesaler transport goods from place of manufacture to their own godown from where they further move the goods to retailer. Transporting की का भी काम करता है होलसेलर। कैसे करता है, तो मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन से गुड्स को उठाता है और अपने खुद के वेयर हाउस पर उन्हें स्टोर कर लेता है। तो इस तरीके से वो ट्रांसपोर्टिंग का काम भी करता है। नेक्स्ट है ग्रेडिंग एंड पैकेजिंग। तो the wholesaler perform grading of the assembled goods according to certain standard, often give a brand name and undertake packing of goods to convenience the buyer and the quality of their goods being purchased. Grading and packaging का भी काम करता है। कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जो ओपन मैन्युफैक्चर किए जाते हैं और मैन्युफैक्चरर जो होते हैं वो उन्हें ओपनली सेल कर देते हैं। तो फिर जो होलसेलर क्या करता है, उन्हें पैक करता है, उन्हें एक ब्रांडिंग देता है जिससे क-, जो परचेजर्स हैं मतलब कंज्यूमर्स हैं उन्हें एक ब्रांड की क्वालिटी की एश्योरेंस मिल सके। फिर अगर प्राइसिंग, तो the wholesaler fixes the price of goods he sell to retailer industrial user. Wholesaler क्या करता है, गुड्स का प्राइस भी डिटरमाइन करता है कि अपना मार्जिन रखकर वो जिस अमाउंट पर रिटेलर्स को सेल करेगा उसके अकॉर्डिंग गुड्स का प्राइस डिटरमाइन होता है। फिर अगर this price often forms the basic on which the retailer fixes the price that he will charge from customer. और यही प्राइस होता है जिसके बेसिस पर जो रिटेलर होते हैं वो आगे कस्टमर से प्राइस चार्ज करते हैं। फिर आप फाइनेंसिंग भी करता है, तो the wholesaler provide financial accommodation to both manufacturer and retailer. जो होलसेलर होता है वो फाइनेंशियल अकोमोडेशन भी मतलब फाइनेंशियल हेल्प भी प्रोवाइड करता है कैसे मैन्युफैक्चरर को भी और रिटेलर को भी। ही purchase from manufacturer on cash, वो कैश के पर से मैन्युफैक्चरर से खरीदता है गुड्स और मैन्युफैक्चरर को उस टाइम पर एडवांस की एडवांस देता है। तो इस तरीके से वो फाइनेंशियल एकोमोडेट करता है मैन्युफैक्चरर को, ठीक है। ये हो गया आपका होलसेलर का कंप्लीट कंसेप्ट। नेक्स्ट कंसेप्ट आता है आपका रिटेलर्स का। होलसेलर समझा हमने, रिटेलर भी वैसे तो आपको समझा ही दिया है, लेकिन एक बार कंसेप्ट आएगा तो उसे हम देखते हुए चलेंगे।
Retailing include all activity directly related to sale of goods of service to ultimate customer for personal non business use. Retailing क्या होती है? ये एक एक्टिविटी है जिसमें क्या होता है, जो गुड्स होते हैं वो अल्टीमेटली किसे सेल करे जाते हैं, कस्टमर को सेल करे जाते हैं। किस लिए सेल करे जाते हैं? या तो पर्सनल यूज़ के लिए या नॉन बिजनेस यूज़ के लिए गुड्स सेल करे जाते हैं। मतलब अब या तो उनका कंजम्पशन होगा या वो कंजम्पशन ही होगा और कुछ उसका नहीं हो सकता, मतलब रीमैन्युफैक्चरिंग या रिप्रोडक्शन उनका नहीं हो सकता है, तो उसे कहा जाता है retailing. Although the bulk of all retail sale occur in retailing store, the definition of retailing also includes several form of non-store retailing. Thus, a retailer is a middleman who sell primarily to ultimate consumer for non-business use. तो रिटेलर कौन होता है? एक पर्सन होता है जो कि अल्टीमेट कस्टमर को गुड्स सेल करता है, किस लिए? नॉन बिजनेस यूज के लिए। बिजनेस में उन गुड्स का यूज नहीं किया जाएगा, तो उसे कहा जाता है रिटेलर। फंक्शंस क्या क्या होते हैं एक रिटेलर के? नंबर वन आता है buying and assembling of goods from favour wholesaler and manufacturer with a view to meeting the need of consumer. जो रिटेलर होता है वो होलसेलर से या डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर से भी गुड्स को खरीदता है ताकि वो उन्हें कस्टमर को अवेलेबल करवा सके, तो ये फर्स्ट फंक्शन होता है रिटेलर का। नेक्स्ट है selling of goods in retail to ultimate customer retail quantity में, मतलब छोटी छोटी क्वांटिटी में कस्टमर को गुड्स सेल करना, ये सेकंड फंक्शन में आ जाता है। नेक्स्ट है storing of goods to hold stock so as to maintain uninterrupted supply of product demanded. Goods को स्टोर करके रखता है ताकि क्या हो, जब उनकी डिमांड आए प्रोडक्ट की तो वो उन्हें जल्दी से जल्दी अवेलेबल करवा सके, तो ये थर्ड फंक्शन में आ जाता है। फोर्थ है ट्रांसपोर्टिंग गुड्स फ्रॉम होलसेलर। ये क्या करता है, होलसेलर से गुड्स लेता है और अपने पास स्टोर करके रखता है, तो ट्रांसपोर्टिंग का काम करता है। नेक्स्ट है dividing, packaging and pricing of goods purchase from wholesaler. Wholesaler से जो गुड्स खरीदे हैं, मिक्स होते हैं, तो उन्हें डिवाइड करता है, उनकी दोबारा से पैकेजिंग की अगर ज़रूरत होती है तो वो करता है और प्राइसिंग करता है। फिर अगर risk taking against possible loss of goods, अगर गुड्स को किसी भी तरीके का फायर से, चोरी से, किसी से भी लॉस होता है तो उसका रिस्क यही बियर करता है। तो ये हमारे रिटेलर के फंक्शंस होते हैं। अब देखिए ज़्यादा बड़ा रह नहीं गया आपका, कुछ ही थोड़ा सा ही चैप्टर रह गया है जो कि हैगा मार्केटिंग लॉजिस्टिक के बारे में। ये हैगा आपका इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक। तो देखिए concept of marketing logistic. Marketing logistic होता क्या है? तो the term logistic refers to the complete process of bringing raw material and component part into an organisation, then moving to next stage of work in progress through the organisation and transporting finished good out of the organisation. Logistic पहले समझते हैं, उसके बाद समझेंगे मार्केटिंग लॉजिस्टिक। तो लॉजिस्टिक होता है वो प्रोसेस जिसमें क्या होता है, रॉ मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आता है, फिर वो वर्क इन प्रोग्रेस में जाता है, फिर वो फिनिश गुड बनकर तैयार होता है और उसके बाद सेल होने के लिए ऑर्गेनाइजेशन से बाहर चला जाता है। ये जो पूरा प्रोसेस जिस प्रोसेस से होता है ना ये सारी चीज़ें, उस प्रोसेस को कहा जाता है logistic. To carry out this logistic task, effective marketer establish and nurture long term partnership with supplier, companies, partner, customer, wholesaler. इस लॉजिस्टिक के टास्क को अच्छे से करने के लिए जो मार्केटर्स होते हैं, मार्केटिंग मैनेजर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, एक पार्टनरशिप कर लेते हैं, long term partnership supplier, companies, partners, customer, wholesaler, इन सब के साथ, ताकि एक अच्छा लॉजिस्टिक का जो चैनल है वो उन्हें मिल सके। इंपॉर्टेंस क्या होती है मार्केटिंग लॉजिस्टिक की? तो नंबर वन है इंप्रूव कस्टमर एक्सपीरियंस। तो logistic management help to provide faster and quality सब सर्विसेज। अगर लॉजिस्टिक अच्छा होगा तो क्या होगा, जो हमारी सर्विसेज होंगी हमारे कस्टमर्स को वो भी अच्छी होंगी, क्वालिटी अच्छी होगी और फास्टर होंगी। सेकंड है कि एक्सेसिबिलिटी, तो ensure access to right product at right time. जो मार्केटिंग लॉजिस्टिक होता है वो क्या इंश्योर करता है कि हमारा राइट प्रोडक्ट राइट टाइम पर अवेलेबल हो जाए कस्टमर को। फिर आएगा create time and place utility. तो the company uses time utility so that all the component and material are available when they are needed. Company के अंदर ये टाइम यूटिलिटी क्रिएट करता है। कैसे करता है कि जिस टाइम पर कंपनी को जो प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी है, मतलब जो रॉ मटेरियल चाहिए या जो कंपोनेंट चाहिए वो अवेलेबल हो सके, ये इंश्योर करता है marketing logistic. And the manufacturing line is unaffected, और इससे क्या हो, मैन्युफैक्चरिंग लाइन पर कोई भी अफेक्ट ना आए। प्लेस यूटिलिटी कैसे क्रिएट करता है? तो place utility that all necessary commodity and service are accessible where and when they are needed. जहां पर वो हमें सर्विस चाहिए या जो भी चीज़ चाहिए वहां पर अवेलेबल मिल सके, वो ऐसे प्लेस यूटिलिटी को क्रिएट करने में हेल्प करता है। फिर आएगा बूस्टिंग प्रॉफिट। तो when goods are manufactured on time and delivered to end user on time, जब गुड्स टाइमली मैन्युफैक्चरर होंगे और टाइमली डिलीवर होंगे एंड यूजर्स को, तो क्या होगा, wastage tends to be very low, wastage कम हो जाएगी, which tends to increase the profit of the firm, और इससे क्या होगा, जो फर्म का प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट है help to align the changing work environment.
As we
All know because business trends are changing rapidly and involvement of information technology has increased in every sector, so is the case with the logistic. तो जैसा कि हम सभी को पता है सारे बिजनेस बहुत ज़्यादा रैपिडली चेंज हो रहे हैं, इन्वॉल्वमेंट हो रही है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, तो इसी तरीके का जो हैगा वो लॉजिस्टिक के साथ भी है, और जो लॉजिस्टिक है वो अच्छे से काम कर पाता है इन चेंजिंग वर्किंग एनवायरनमेंट में अपने आप को भी चेंज करके, ठीक है। अब आगे हैगा हमारा stages in marketing logistic. Logistic के अंदर क्या क्या स्टेजेस होती हैं, तो नंबर वन हैगा इनबाउंड लॉजिस्टिक। तो these are logistic that flow from supplier to manufacturing unit. इसमें क्या होता है, सप्लायर से मैन्युफैक्चरिंग तक जो जो चीज़ें आती हैं उ-, उसमें जो लॉजिस्टिक का प्रोसेस का यूज होता है वो कहलाता है inbound logistic. These are basically the raw material needed by firm to manufacture certain goods. इसमें हमारा क्या आता है, जब रॉ मटेरियल की नीड होती है कंपनी को, तो वो जिस लॉजिस्टिक का यूज करती है रॉ मटेरियल लाने के लिए, उसे कहा जाता है इनबाउंड लॉजिस्टिक।
सेकंड है आउटबाउंड लॉजिस्टिक, तो they flow from manufacturer to point of consumption, ये मैन्युफैक्चरर से कंजम्पशन तक जाता है। Shipment of item of other firm facility such as temporary warehouse, physical store, supplier and production facility also included in logistic step. इसमें बेसिकली क्या होता है, जो फर्म मैन्युफैक्चरर कर लेती है उसको जब कंज्यूमर तक पहुंचाया जाता है तब जो लॉजिस्टिक का यूज़ किया जाता है वो कहलाता है आपका आउटबाउंड लॉजिस्टिक। नेक्स्ट है रिवर्स लॉजिस्टिक, तो reverse logistic is the process of sending goods back to supply chain from end user to either the producer और रिटेलर। रिवर्स लॉजिस्टिक का यूज़ क्या करा जाता है, एंड यूजर से मतलब सप्लाई चेन में से जब गुड्स को वापस फर्म तक या मैन्युफैक्चरर तक भेजा जाता है तब जो लॉजिस्टिक का यूज़ होता है वो कहलाता है आपका reverse logistic. Reverse logistic begin with the end user and end at the producer of the good. Reverse logistic होता है वो कहाँ से बिगिन होता है, एंड यूजर से बिगिन होता है और एंड कहाँ होता है, गुड्स के प्रोड्यूसर पर एंड होता है जाकर, ठीक है। नेक्स्ट आएगा component of marketing logistic. Marketing logistic में क्या-क्या कंपोनेंट्स आते हैं, तो नंबर आता वन आता है आपका ऑर्डर प्रोसेसिंग। तो processing consumer order serve as the foundation of marketing logistic. सबसे पहला क्या, अ, कंपोनेंट है, सबसे यूजफुल कंपोनेंट है वो क्या है, ऑर्डर प्रोसेसिंग। मतलब अगर ऑर्डर ही नहीं होगा तो वो प्रोसेस किस चीज़ को करेंगे। The customer order should be completely as quickly as possible in order to give a better customer services. तो मार्केटिंग लॉजिस्टिक क्या इंश्योर करता है, जो कस्टमर का ऑर्डर है वो as soon as possible complete किया जा सके, जिससे एक बेटर कस्टमर सर्विस प्रोवाइड की जा सके अपने कस्टमर्स को। Order processing start from receiving order, recording it, filling it, processing it and assembling all received order for further transportation. Order processing में क्या करा जाता है, ऑर्डर रिसीव होता है, उसे रिकॉर्ड करा जाता है, फिर जो फिलिंग की जाती है, प्रोसेसिंग की जाती है, उसकी असेंबलिंग की जाती है और उसके बाद ऑर्डर को डिस्पैच कर दिया जाता है। नेक्स्ट कंपोनेंट आता है ट्रांसपोर्टेशन। तो transportation means movement of goods from one place to another. Transportation क्या होता है, movement of goods from one place to another, मतलब एक जगह से गुड्स को दूसरी जगह पहुंचाना ट्रांसपोर्टेशन के अंदर आता है। ये सेकंड कंपोनेंट है। Transportation is necessary function of marketing because most of the marketer are geographically separated from area of production. Transportation क्यों जरूरी है, क्योंकि जो ज़्यादातर मार्केटर्स होते हैं या मार्केट्स होती हैं वो अलग-अलग जगहों पर लोकेटेड होती हैं जो कि एरिया ऑफ प्रोडक्शन से काफ़ी दूर होते हैं, तो वहाँ तक गुड्स को पहुँचाने के लिए मार्केटिंग लॉजिस्टिक का यूज़ किया जाता है। A firm's ability to transport undamaged product to appropriate distributor is timely fashion affect the firm success in satisfying customer needs and wants. तो ये क्या इंश्योर करता है कि जो फर्म का प्रोडक्ट है वो अनडैमेज तरीके से जहाँ से जहाँ तक हमें पहुँचाना है वहाँ तक पहुँचाया जा सके। ये कौन इंश्योर करता है, मार्केटिंग लॉजिस्टिक इंश्योर करता है। नेक्स्ट है आपका स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग। तो storage involve holding and preserving goods between the time of their production and the, uh, time of their use. Storage क्या होता है, गुड्स को होल्ड करना, जब वो प्रोड्यूस हो गए हैं लेकिन अभी सोल्ड नहीं हुए हैं या उनका यूज नहीं हुआ है, तब तक के लिए जो स्टोर करा जाता है उन्हें तो कहा जाता है उसे स्टोरेज। अब warehouse is a place where goods are stored और एक्यूमुलेटेड। और वेयर हाउस क्या होता है, वो प्लेस होती है जहाँ पर उन गुड्स को स्टोर करके रखा जाता है।
The storage function is thus made effective through the establishment of warehouse. तो स्टोरेज फंक्शन को हम इफेक्टिव कैसे बना सकते हैं? वेयर हाउस को स्टेबलाइज करके। Warehousing is design of operation of storage facility. तो वेयर हाउसिंग क्या होती है? डिजाइन होता है कि स्टोरेज फैसिलिटी कैसे प्रोवाइड करी जा रही है। नेक्स्ट है इन्वेंट्री कंट्रोल। तो inventory means the stock of goods held by firm in anticipation of sale. Firm ने गुड्स को प्रोड्यूस कर लिया लेकिन अभी सेल के लिए ऑर्डर नहीं आया है, तो जो गुड्स वो फर्म के पास पड़े हैं उन्हें इन्वेंट्री कहा जाता है। इन्वेंट्री में भी of two type, in transit inventory which is moving through the distribution system and warehouse inventory stock of goods lying in factory and और वेयर हाउस। इन्वेंट्री दो तरीके की होती है, एक होती है इन ट्रांजिट इन्वेंट्री, वो कौन सी इन्वेंट्री होती है जो कि वेयर हाउस से जा चुकी है सेल के लिए लेकिन अभी उसकी सेल नहीं हुई है, जो कि डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में होती है, उसे इन इन ट्रांजिट इन्वेंट्री कहा जाता है। वहीं वेयर हाउस इन्वेंट्री कौन सी इन्वेंट्री होती है जो कि अभी भी फर्म के स्टॉक में पड़ी है, उसे कहा जाता है ware housing inventory. Fifth component है इंफॉर्मेशन मॉनिटरिंग। तो the marketing logistic manager constant want to most recent data on stock, shipping and warehousing. जो मार्केटिंग लॉजिस्टिक के मैनेजर होते हैं उन्हें हरदम इंफॉर्मेशन चाहिए होती है स्टॉक की कि कितना स्टॉक हैगा उनके पास, कितना शिपिंग में है, कितना वेयर हाउसिंग में है। For instance information regarding the current stock position, future engagement and replenishment capability are constantly needed in relation to inventory. तो इसके लिए हमें क्या इन्वेंट्री वो इंफॉर्मेशन मॉनिटरिंग का हम यूज़ करते हैं, मतलब जो मार्केटिंग मैनेजर होते हैं वो इंफॉर्मेशन मॉनिटरिंग का यूज़ करते हैं ये सारी चीज़ें एक्वायर करने के लिए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, इसी के साथ हमारी ये यूनिट नंबर फोर कंप्लीट हो जाती है। इसका सेकंड पार्ट कवर करवा दिया है। पहले पहला पार्ट जो पहला चैप्टर है वो मैं पहले ही कवर करवा चुका हूँ। मे भी आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस टाइप के और कंटेंट के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.